हेलो गाइस, आज की वीडियो बहुत ही ज्यादा मजेदार होने वाली है। 3rd phase कब स्टार्ट हो रहा है और साथ ही साथ कौन कौन से जोन आएंगे 3rd phase में, वो सारी बातें तो करेंगे। साथ ही साथ आज की वीडियो में देखिए, आप अगर तैयारी कर रहे हो तो आपको पता होना चाहिए कि मेरे भाई कौन से जोन में कितने लाख बच्चों ने फॉर्म भरे हैं और साथ ही साथ कौन सा जोन है मेरे भाई, जैसे साउथ सेंट्रल रेलवे आपने सुन लिया है, बट उसमें कौन कौन सा आता है, जैसे सिकंदराबाद, ठीक है, अब उसका डिवीजन क्या है, बहुत सारी छोटी मोटी चीज़ें जो है आपको नॉलेज होनी चाहिए, जो मैं आपको यहाँ पर आज बताने वाला हूँ। देखिए बहुत सारा मटेरियल ऐसा लेकर आया हूँ जिसे देखकर आप बिल्कुल खुश हो जाओगे, कहोगे सर जी यार मजेदार चीज़ें बताइए, ठीक है। कुछ चीज़ें हमें जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हैं हमें पता होनी चाहिए, ठीक है। और साथ ही साथ फ्री बुक मिल रही है TOPTAK ऐप पर मेरा क्या है, ऐप डाउनलोड करोगे सीधा बुक वाला सेक्शन आएगा, वहाँ पे क्लिक करते ही आपको फ्री में बुक मिल जाएगी। ग्यारह रुपये ऐप के चार्ज है, बस वो आपको देखने पड़ेंगे और यहीं से सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आज ये सारी चीज़ें मैं डिस्कस करता हूँ। तो मेरा इस सारी चीज़ों पर चलेंगे भैया, कि कौन से जोन से कितने फॉर्म भरे गए और उसके हिसाब से कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें भी आपको बताऊंगा कि अगर मैं वो चीज़ें लाया हूँ तो उसके पीछे कोई रीज़न हुआ, पर वो रीज़न आपको एंड में जाते जाते सारा पता लग जाए। तो एंड तक वीडियो जरूर देखना है और अच्छी वीडियो लगे तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर भी कर देना। आज ये देखिए, सबसे पहली बात करूं अगर 3rd phase कब से स्टार्ट है, तो एक मोटा मोटा मैं आपको अगर बताऊं तो देखिए आपको पूरा पूरा बताया। देखिए अगस्त में सिर्फ नौ दिन पेपर हो रहा है, ठीक है, और ये चीज ऑफिशियली भी बता दी गई है ट्विटर हैंडल से कि अगस्त में नौ दिन एग्जाम होगा, सितंबर में उन्नीस दिन और अक्टूबर में दो दिन एग्जाम होगा और अक्टूबर में एग्जाम खत्म हो जाएंगे। अब देखिए मुद्दा क्या आता है कि मेरे भाई कि आपके दिमाग में 3rd phase कब कब आ रहा है, 3rd phase का जो नोटिस है आपका या 3rd phase start कब से होने वाला है। तो देखिए ये तो मोटा मोटा सभी को होता है कब से स्टार्ट होगा। अगर मैं फर्स्ट फेज की बात करूं और सेकंड फेज की बात करूं तो फर्स्ट फेज की अगर बात करें तो पांच अगस्त को नोटिस आता है कि मेरे भाई आ, आपका एग्जाम स्टार्ट होगा सत्रह अगस्त से, ठीक है, <clears throat> यानी कि बारह दिन पहले नोटिस आया। इसी तरह से यहाँ पर भी कहीं ना कहीं चौदह एक दिन पहले नोटिस यहाँ पर भी आया, यानी चौदह से बारह तेरह चौदह दिन का गैप है जब नोटिस आता है और जिस दिन एग्जाम हो रहा है उसके बीच में। सिटी इंटीमेशन की बात करें तो सिटी इंटीमेशन फर्स्ट फेज वालों का आठ अगस्त को आया, यानी कि नौ दिन पहले कहीं ना कहीं। और यहाँ पर मेरे भाई सिटी इंटीमेशन अठारह अगस्त को आया, आठ दिन पहले, यानी गैप वही है चौदह और आठ का, चौदह और आठ का या तेरह और आठ का आप अप्रोक्स मानकर चल सकते हो। अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो सत्रह अठारह का एग्जाम थे। अब यहां से आप खुद ही पता लगा पाओगे कि मेरे भाई कि आपका जो 3rd phase है वो कौन सी डेट से स्टार्ट हो जाएगा एग्जाम, खुद ही पता लगा लोगे। देखिए सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस की बात करें एग्जाम का सैटरडे संडे था, बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, पच्चीस के बाद सीधा छब्बीस को यह एग्जाम स्टार्ट हुआ 3rd phase का। पर बहुत से बच्चे सोचेंगे सर आठ को खत्म हुआ तो नौ को स्टार्ट हो जाएगा 3rd phase. अभी आपको मैं एक लॉजिक बताता हूँ, ठीक है। तो छब्बीस के बाद मेरे सत्ताईस अट्ठाईस को यहाँ पे भी एग्जाम नहीं है, 3rd phase के सेकंड फेज के एग्जाम क्यों नहीं है, फिर से वही सैटरडे संडे, यानी सैटरडे संडे को आपका एग्जाम ही नहीं हो रहा, सैटरडे संडे को छुट्टी कर रखी है आपकी, ठीक है। अट्ठाईस को एग्जाम नहीं, फिर उनतीस तीस इकतीस पता नहीं किस चीज छुट्टी है, फिर एक दो तीन चार, फिर सैटरडे संडे, फिर आपका एग्जाम नहीं है तीन चार को। ये पीली वाली लाइन है जिसमें एग्जाम है, दो का एग्जाम है, फिर पांच छह, फिर आठ को आपका एग्जाम है। इस हिसाब से देखा जाए तो यहां से पच्चीस फर्स्ट फेज, सेकंड फेज छब्बीस को स्टार्ट, तो 3rd phase नौ को स्टार्ट होना चाहिए। बात सही है। आ जाते हैं अगर 3rd phase नौ को स्टार्ट हो गया तो तो हो गया, नौ यानी नौ सितंबर। अगर नहीं हुआ तो फिर दस ग्यारह वो सैटरडे संडे, और जिस हिसाब से चल रहे हैं सैटरडे संडे को ये एग्जाम नहीं करा रहे, यानी कि अगर नौ को स्टार्ट हो गया तो हो गया, नहीं तो बारह सितंबर को ये एग्जाम होना है। चलो ठीक है, अगर नौ को हो गया तो हो गया, नहीं तो फिर ये बारह सितंबर को होगा। अगर ये नौ सितंबर को होगा तो इसका नोटिस कब आएगा? मुद्दा ये है ना कि बच्चा रोज खामा खामा परेशान होता रहता है, एक ही बार में पता लग जाए कब नोटिस आ सकता है। तो मेरे भाई अगर इसकी बात करें तो तेरह चौदह दिन का गैप ले लीजिए, तो ये चौदह दिन का जैसे कि चल ही रहा है, या तो बारह दिन या चौदह दिन का ऐसा कोई गैप चल रहा है, तो उसके हिसाब से तो नोटिस पच्चीस या छब्बीस सितंबर कह रहा हूँ अगस्त को ही आ जाएगा। ठीक है, पच्चीस या छब्बीस अगस्त को आ जाएगा। और सिटी इंटीमेशन की बात करूं तो उसमें आठ एक दिन का गैप है, तो एक या दो सितंबर को सिटी इंटीमेशन भी आपकी आठ दिन पहले इससे लेकर चल लीजिए। बट अगर गलती से चीजें आगे खिसकी, वैसे तो हंड्रेड परसेंट है यही इसी डेट से आपका एग्जाम स्टार्ट है, परंतु एक दो परसेंट मान लेते हैं कि अगर नौ से नहीं स्टार्ट हुआ तो निन्यानवे परसेंट अगर मानकर भी चल लो कि यहीं से स्टार्ट है, पर एक परसेंट नहीं हुआ तो दस ग्यारह का तो होना ही नहीं है एग्जाम, तो फिर तो सीधा बारह से स्टार्ट होंगे, ये बात तय है। और अगर बारह से स्टार्ट है तो नोटिस वही तेरह चौदह दिन का गैप है, तो उनतीस या तीस सितंबर तीस अगस्त को आ जाएगा नोटिस। और मेरे भाई सिटी इंटीमेशन में आठ एक दिन का गैप होता है, तो मेरे भाई चार और आठ बारह, यानी कि सिटी इंटीमेशन तीन या चार सितंबर को आ जाएगी। ठीक है, अब मेरे भाई मुद्दा है कि कौन से जोन का एग्जाम होगा, तो कौन से जोन का एग्जाम होगा? एग्जाम या तो आप देखो 3rd phase का एग्जाम या तो नौ से या फिर आपका होगा बारह से, वो तो चीज पता चली, पर कौन से जोन का एग्जाम होगा तो वो भी देखिए इसी में छुपा हुआ है। जैसे यहाँ पे सैटरडे संडे वाला खेल था, इन्होंने एक खेल कर रखा है। देखिए 3rd phase की बात करें तो देखिए आपको मैं सारी की सारी चीजें बताता हूँ कि फर्स्ट फेज में किस किस जोन का एग्जाम हुआ है। छह नौ सोलह, छह नौ सोलह यानी कि आपका एक तो ये वाला छह, कलर चेंज कर लेते हैं, छह आपका नौ कहां पर है, नौ और आपका सोलह, इन तीनों जोन का यहां पर आपका एग्जाम हुआ है। छह साउथ सेंट्रल, नौ वेस्टर्न, सोलह ईस्ट सेंट्रल। इसे और गहराई से बताता हूं, लीजिए। छह छह जो कि साउथ सेंट्रल रेलवे वो है क्या मेरे भाई, हेडक्वार्टर सिकंदराबाद, सिकंदराबाद मतलब हेडक्वार्टर है, और इसके अंदर नौ लाख अप्रोक्स लोगों ने फॉर्म भरे हैं, फॉर्म इस वाले जोन के लिए। इसके बाद फर्स्ट फेज में एक तो छह आता है, फिर आपका आता है नौ, जो कि मेरे भाई आपका मुंबई आ जाता है हेडक्वार्टर जोन वेस्टर्न रेलवे, ठीक है, इसमें भी नौ लाख बच्चों ने मतलब फॉर्म भरे हैं। और उसके बाद सोलहवां यानी छः नौ सोलह, ये फर्स्ट फेज में एग्जाम हुए थे, परंतु सोलह यानी ईस्ट सेंट्रल रेलवे हाजीपुर वाला जो है उसमें सिर्फ पांच लाख बच्चों ने फॉर्म भरा। पहली कंडीशन आपको पता लगी कि मेरे भाई फर्स्ट फेज में नौ लाख के अप्रोक्स, नौ लाख के अप्रोक्स और पांच लाख के अप्रोक्स, यानी ये बड़ी वैल्यू है, बड़ी वैल्यू और एक छोटी वैल्यू, तीन ऐसी चीजें ली गई जिसमें से दो बड़े, जहां पे दो बड़े जोन जिसमें ज्यादा एग्जाम फॉर्म भरे गए और एक छोटा जोन लिया गया। फर्स्ट फेज खत्म, चौबीस लाख के अप्रोक्स बच्चों ने एग्जाम दे दिया। अब हम सेकंड फेज पर आते हैं, ये तो वही फ्री बुक है TOPTAK पे। सेकंड फेज, सेकंड फेज में आपका पांचवा ग्यारहवां, इस तरह से चीजें आ रही हैं। पांचवा जोन कौन सा है मेरे भाई? साउथ ईस्टर्न रेलवे, जो कि कोलकाता वाला है, इसके अंदर चार लाख अप्रोक्स बच्चों ने आपके फॉर्म भरे हैं। इसके बाद आपका आ जाता है मेरे भाई जयपुर नॉर्थ वेस्टर्न रेलवे, नौ लाख बच्चों ने फॉर्म भरे हैं, ठीक है। उसके बाद बारह वेस्ट सेंट्रल रेलवे जबलपुर, चार लाख अप्रोक्स ने। तेरहवें पे इलाहाबाद नॉर्थ सेंट्रल रेलवे नौ लाख अप्रोक्स, और फिर चौदहवां, बस ये पांच हैं। अगले सेकंड फेज में पांच थे ना, तो इसमें बिलासपुर आ रहा है जिसमें दो लाख अप्रोक्स बच्चों ने फॉर्म भरे हैं, साउथ ईस्ट सेंट्रल रेलवे। और इस तरह से टोटल मेरे भाई कितने आपके हो जाएंगे अगर आप इसे टोटल कर लोगे। देखो सबसे पहले मेन चीज टोटल से ज्यादा यह देखिए कि अगर आप देखते हो तो देखिए एक पहले बड़े देखो, एक दो, कहीं ना कहीं दो जोन ऐसे लिए जो बड़े हैं। पहले वाले में भी दो जोन ऐसे लिए जिनमें बड़ी यानी नौ नौ लाख वो थे फॉर्म भरे गए हैं, और उसके अलावा छोटे छोटे ले रखे हैं, चार लाख वाला ले रखा है और एक दो लाख वाला ले रखा है और एक ले रखा है आपका चार लाख वाला, यानी तीन छोटे हो गए, पर दो हमेशा बड़े हुए हैं हर किसी में दो दो। क्या हो रहा है, एग्जाम कराओगे तो एक साथ सभी बड़े बड़े जोन को ले लेंगे तो एक साथ थक जाएगा ना इंसान यार, इतने सारे कैसे एग्जाम कराए जाएंगे, तो बड़े बड़े और कुछ छोटे पकड़ रखे हैं। अगर इस हिसाब से चला जाए तो अगर मैं थर्ड फेज सेकंड फेज को खत्म करता हूं तो मैं 3rd phase पर अगर पहुंचता हूं तो 3rd phase में पहले मैं दिखाता हूं कि कौन कौन से ऐसे जोन बचे हैं जिसमें बहुत ज्यादा बच्चा है। एक जोन बचा है न्यू दिल्ली डिवीजन, दिल्ली, अंबाला, फिरोजपुर, लखनऊ, मुरादाबाद, इस जोन में सबसे ज्यादा बच्चे ने फॉर्म भरे उन्नीस लाख। इसके बाद आपका आता है मेरे भाई कोलकाता वाला ईस्टर्न रेलवे, पहले भी एक कोलकाता था पर वो वाला हमारा कौन सा था, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, साउथ ईस्टर्न रेलवे था ये, और ये जो कोलकाता है ये वाला हमारा कौन सा है मेरे भाई, ईस्टर्न रेलवे सिंपल, इसमें ग्यारह लाख अप्रोक्स भरे हैं। इसके बाद मेरे भाई आप आए थे साउथर्न रेलवे चेन्नई, इसमें भी नौ लाख बच्चों ने भरा है। इसके बाद मेरे सेंट्रल रेलवे मुंबई नौ लाख के करीब ने भरा है। ईस्ट कोस्ट रेलवे, इसके अंदर भी मेरे भुवनेश्वर का नौ लाख। अब होगा कि अब इसके बाद सारे छोटे छोटे हैं, यानी कि जो अगला फेज होगा इसमें एक दो तीन चार, इन चार में से कोई दो अगले में होंगे और कोई दो उससे अगले में, यानी कि अब पेपर जो होने वाला है कोलकाता वालों का, इससे पिछला कोई रह गया, हाँ एक दिल्ली वालों का, कोलकाता वालों का, चेन्नई वालों का या मुंबई वालों का या भुवनेश्वर वालों का, इनमें से पांच हैं ये, तो पांच में से या तो तीन ले लेंगे या दो ले लेंगे, इस तरह से लेकर। और उसके अलावा जो जोन रखे जाएंगे, एक या तो गोरखपुर रखा जाएगा या गुवाहाटी या हुबली, इस तरह से डिवाइड होंगे। ये तीनों एक साथ नहीं आएंगे, इन तीनों में से आ, कोई बड़े वाले दो तीन ले लेंगे और दो एक ये, तो जैसे पहले करा या तो ये चार चार करा सकते हैं क्योंकि आठ बच्चे हैं, या फिर ये पांच और तीन वाला वही कंसेप्ट रखेंगे। तो इस तरह से ये सारी चीजों को करा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आपके अगर थर्ड फे, फेज की बात करें तो आप मोटा मोटा समझ गए होंगे कि किन किन बच्चों का एग्जाम हो सकता है, ठीक है।
तो मेरे भाई इसी तरह से आपके एग्जाम होने वाले हैं और आप अपना तारीख आप अपना याद रखो, नौ एक या बारह एक को आपका एग्जाम हो जाएगा। तो ज़्यादा ये नहीं सोचना कि भाई टाइम ज़्यादा बचा है, अपनी तैयारी पूरी रखो। नौ को या बारह को आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे, अपनी तैयारी पूरी रखो। और आपके लिए जितना बन पा रहा है रोज रात में नौ बजे एक ऐसी वीडियो लेकर आ रहा हूँ मैं गजब सी, जो एग्जाम में जो जो क्वेश्चन आए जो आप नहीं कर पाते। देखिए मैक्सिमम तो मैंने पढ़ाई दिया सारा आपको, बट कुछ ऐसी चीजें ना जो नहीं आती हैं आपको, वो सिर्फ उन उन पार्ट को मैं अच्छी अच्छी वीडियोस उनकी ट्रिक ले लेकर आपके लिए आ रहा हूँ। कल भी डाली थी वो क्वेश्चन, आज तक आपने कभी देखा ही नहीं होगा, ऐसा बेहतरीन सा क्वेश्चन था। मैं ऐसे ही देख रहा था तो ए पी का ऐसा क्वेश्चन दिखा मुझे, मैंने कहा ये तो कोई बच्चा कर ही नहीं सकता, क्योंकि मुझे पता है ना कि स्टूडेंट किस लेवल तक के हैं, भाई कोई भी बच्चा किस लेवल तक पढ़ाई कर सकता है। फिर मैंने कल वो वीडियो डाली, वो ए पी करवा रखा है, बट वो क्वेश्चन मैंने भी नहीं कराए थे, सही बताऊँ तो इस पे, मतलब मैंने अपने उस वाले महाभारत कोर्स जो है मेरा मैथ्स का बाप कोर्स, उसमें तो पढ़ा रखे हैं, अगर आप जाओगे तो उसमें पढ़ा रखे हैं, बट मुझे नहीं पता था कि रेलवे में भी इस लेवल तक के क्वेश्चन आ सकते हैं। फिर मैं ऐसे ही देख रहा था तो वो क्वेश्चन यहाँ पर भी आ रखे थे, तो मैंने उसकी ट्रिक बता दी, कर ली, ठीक है। तो ऐसे मैं बहुत सारी ट्रिक आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और साथ ही साथ मेरे भाई ये आपको फ्री बुक जो है, ये आप फ्री बुक ले लेना TOPTAK ऐप पर, बहुत ही बेहतरीन से बुक है। और हाँ, बीस दिन बीस चैप्टर वाले क्रैश कोर्स में अगर कोई भी आपका यार दोस्त या भाई ऐसा है जिसको लगता है यार नहीं यार मुझसे नहीं हो पाएगा अब, तो उसको कहो भैया ये पढ़ ले, अंदर से पॉजिटिविटी आएगी, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक है मेरे भाई। तो रोज रात नौ बजे मिलते रहिए और मैं हमेशा आपके लिए खड़ा हूँ, हमेशा आपके लिए कुछ ना कुछ ऐसा करता रहूँगा जिससे आप हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन ले पाओ। आप सिर्फ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, और जो भी पढ़ाता हूँ उसे ध्यान से पढ़ा करो, जो रात में नौ बजे पढ़ाता हूँ। और सब्सक्राइब इसलिए कर दो, मिलियन होने वाले जल्दी से कर दो मिलियन, पार्टी वार्टी करेंगे जब आपके आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा, तब तक हमारे मिलियन भी हो जाएंगे। नहीं दोनों पार्टी एक साथ यहीं पे मिलकर दिल्ली में करेंगे। ओके बाय, लव you, जय हिंद, जय भारत, बाय।